नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त कल्चर वैली एजुकेशनल ट्रस्ट का चेयरमैन संतोष उपाध्याय। ये संस्था आरंभ हो चुकी है। आगामी 10 फरवरी को बसंत पंचमी के दिन विधिवत इसका इनाग्रेशन करेंगे, हम लाइव टेलीकास्ट करेंगे और हेड ऑफिस का उद्घाटन और उसके साथ 108 अन्य शाखाओं के उद्घाटन का बीड़ा आगे लेकर के हम चल चुके हैं। रिस्पांस अद्भुत है, जैसा कि मैंने बताया था, कोटा से भी बहुत अच्छा रिस्पांस है, राजस्थान तीन जगह से बहुत अच्छा रिस्पांस है। लोगों को इसके बारे में भी जानकारी नहीं है। मित्रों, जब तक कोई जानेगा नहीं तब तक वो मानेगा कैसे, वो पाएगा कैसे। कुंभ में है तो इसलिए ये गेटअप आप लोग देख रहे हैं। वैसे ये परमानेंट गेटअप हमारा नहीं होता है, लेकिन कुंभ में हम आठ दिन के लिए कल्पवास में आए थे यहाँ पर, तो यहीं पर ये शूट हम कर रहे हैं। और जब ये कार्यक्रम आप देख रहे होंगे तो हो सकता है हम उस समय गाज़ियाबाद अपने कार्यालय पहुंच चुके होंगे। मैं बताना चाहूँगा, दिनांक 29, 30, 31 को हम कलकत्ता में रहेंगे। कलकत्ता वालों से मैं एक अनुरोध करूंगा कि अगर आप कलकत्ता में कल्चर वैली आरंभ करना चाहते हैं, एक प्ले ग्रुप है ये, प्ले स्कूल है ये, play school means pre nursery, nursery and KG, इन तीन कक्षाओं के साथ special classes, culture valley special classes for six, seventh and eighth, छठी, सातवीं, आठवीं, प्लस डे केयर, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं जिनकी माएँ जॉब के लिए बाहर निकलती हैं, ख़ासतौर पे मेट्रो सिटीज़ में ही है, तो कलकत्ता, मुंबई, दिल्ली में तो बहुत ज़्यादा हैं, तो वो डे केयर कहलाता है। हम कल्चर वैली में ये तीन सुविधाएं एक साथ लेकर आए हैं। इसके अलावा अगर कल्चर वैली, तो कल्चर वैली ही क्यों, अद्भुत सिलेबस के साथ अद्भुत संस्कार युक्त शिक्षा हम आपके बच्चों के लिए प्रोवाइड कराएंगे, जो आपने कभी सोचा था कि ऐसा होता, काश ऐसा होता। एक फादर के रूप में, एक पिता के रूप में, एक पेरेंट के रूप में, गार्जियन के रूप में, एक अभिभावक के रूप में, हिंदी इंग्लिश दोनों का मिश्रण देखिएगा, मैं खुद ये महसूस करता हूँ कि मेरा बच्चा क्या सीखे, मेरा बच्चा संस्कार सीखे, मेरा बच्चा, मेरे पिता हमेशा ये कहा करते थे कि बेटा मैं कभी नहीं चाहूँगा कि तुम, तब I S I P S को नीली लाल बत्तियाँ मिलती थीं गाड़ियों में, अब तो प्रचलन नहीं रहा। मैं नहीं चाहूँगा, मेरे पिता कहते थे कि बेटा मैं नहीं चाहूँगा कि तुम लाल बत्ती लगा करके उतरो, मैं चाहूँगा कि तुम चरित्रवान बन करके महको, तो मेरी छाती चौड़ी हो जाएगी कि हाँ हमने अपने पुत्र को कुछ संस्कार दिया है। ऐसे संस्कारों से युक्त हमारे पिता की शिक्षा हमारे रक्त में संचारित होती है, हमारे ब्लड में बहती है।
बस वही एक बीड़ा लेकर के और कुछ विशेष कारणों से मैं इस अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए निकला हूं आपके बीच में। एक लाख पच्चीस हजार शाखाओं के संकल्प के साथ मैं निकला हूं। आप किसी भी रूप में इससे जुड़ सकते हैं। और प्रदीप जी से मैं कहूँगा जरा सा हमको वो पकड़ा दीजिएगा ब्रोशर, ग्रीन कलर वाला। तो मैं एक यही संकल्प हमारा है कि आप अपने क्षेत्र में जब इस चीज़ को शुरू करेंगे तो दुनिया आपको जानेगी। इसका विधिवत एक छोटा सा इनॉग्रेशन अभी हम लोगों ने कराया है गाज़ियाबाद में। पीछे इसमें मैंने मेंशन किया है कि जो बच्चे Under Graduate हों या जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं और एक अच्छे ऑप्शन की तलाश में हैं, part time and full time, most welcome. मैं अपनी बाहों को फैलाकर आप सबका स्वागत करता हूं। आप आइए हमारे साथ, और हमें आपकी ज़रूरत है, हमें यूथ की ज़रूरत है। It is a unique startup. ये एक बहुत बड़ा और बहुत हटकर स्टार्टअप है। सवा लाख विद्यालय, ये कहने में भी हल्का नहीं है। ये तभी हो पाएगा मित्रों जब हम हर महीने 10 से पंद्रह हजार, बीस हजार विद्यालय आरंभ करेंगे। आप कोई भी प्ले स्कूल चला रहे हो, और मैं उन समस्त महिलाओं से आग्रह करूंगा, माताओं से आग्रह करूंगा जो रिटायर्ड होने जा रही हैं, जिनके फंड का, गाढ़ी कमाई का पैसा निकल रहा होगा, जिनका फंड का पैसा निकलने वाला है और जिस पर उनकी बेटियां, बहुएं और बेटे गिद्ध निगाह लगाए रखते हैं कि अम्मा रिटायर हो रही, इतना पैसा मिलेगा, सब लोग बस सेवा करो। उन सभी महिलाओं से मेरा आग्रह है कि आप अपने जीवन की, अपने पसीने की गाढ़ी कमाई को ऐसे ही बर्बाद मत कर दीजिए, ऐसे ही मत दीजिए। एक ऐसा पौधा लगाइए कि आपकी उस कमाई को आगामी आगामी सत्तर वर्षों तक फिर हम मल्टीप्लाई कर सकें। हमें आपके धन की आवश्यकता है, हमें कल्चर वैली को फैलाने के लिए आपके धन की आवश्यकता है, लेकिन हम वचन देते हैं कि आपका धन सही जगह लगेगा और आपको अच्छा रिटर्न हम देंगे। ये हम प्रॉमिस करते हैं, बड़ी बात है। तो पूरे भारत में ही नहीं, भारत के बाहर भी आप इसको आरंभ कर सकते हैं। आप America, Australia, Canada, London, England, कहीं पर भी, इंडिया से बाहर भी आप कल्चर वैली की शाखाओं के लिए स्वतंत्र हैं। पैटर्न हमारा होगा, सिलेबस हमारा होगा, गाइडेंस हमारा होगा, ट्रेनिंग हमारी होगी, स्टेशनरी हमारी होगी, advertisement, the backbone of any business, advertisement ultimate concept लेकर के मैं उतर चुका हूं और अब मैं इसमें खुद को झोंकने जा रहा हूं। तो हम आवाहन करते हैं आप सबका कि आप आइए, कल्चर वैली के साथ हाथ मिलाइए और एक नए अखंड भारत के निर्माण की तरफ अग्रसर होइए।
हमारा बहुत बहुत प्यार आप सबके साथ जुड़ा हुआ है, हमारा बहुत बहुत दुलार आपके सब सबके साथ जुड़ा हुआ है और हम चाहेंगे इस मोहब्बत को आप लोग बाएं मत जाने दीजिए। हम आप क्यों जुड़े अचानक 8-10 वर्षों के बाद हम यूट्यूब पर क्यों आए, हमें कुछ नहीं पता, लेकिन अब लगता है कि शायद कल्चर वैली को इस्टेब्लिश करने के लिए प्रकृति हमें यहाँ भेजी थी कि 11 लाख, 12 लाख, 20 लाख लोग जुड़ जाएं और कल्चर वैली एक इतिहास बन जाए। कुछ नहीं, कल्चर वैली नाम से जो प्लेलिस्ट है उसके लिंक को आप लोग हर किसी से शेयर करिए, भेजिए सबके पास, कोई ना कोई तो क्लिक करेगा। तूफान लाइए मित्रों, और कुछ नहीं करना। मैं यूथ से आह्वान करता हूं, जो 12वीं में हैं, जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अगर हमारे कार्यक्रम से जुड़ गए आप, come and hold my hand. बहुत बहुत शुक्रिया। 29, 30, 31 कल्चर वैली के लिए भी आप हमसे कलकत्ता में मिल सकते हैं और अपना प्यार साझा कर सकते हैं। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। कल्चर वैली मुबारक हो। और हाँ, पड़ोस में देखते रहिएगा कल्चर वैली खुली क्या, अगर खुल गया हो तो बच्चों को वहाँ भेजना ना भूलिएगा। Thank you, thanks a lot. नमस्कार, टेक केयर।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।